कविता के अनेक रंगों को समर्पित है नई धारा रेडियो की प्रस्तुती प्रति दिन एक कविता कीजिए अपने हर दिन की शुरुआत एक कविता के साथ। आज सुनिये कविता बहुत दिनों के बाद इस कविता को लिखा नागार जुन ने सुनिये कविता पेरी याने आर्थी की आवाज में। बहुत दिनों के बाद अपकी मैंने जी भर सुनगे मौलसिरी के धेर धेर से ताजे टटके फूल। बहुत दिनों के बाद अपकी मैं जी भर छूपाया अपनी गवाई पक्डंडी की चंदन वर्णी धूल बहुत दिनों के बाद अपकी मैंने जी भर तालम खाना खाया गन्ने चूसे जी भर बहुत दिनों के बाद अपकी मैंने जी भर भोगे गंध, रूप, रस, शब्द, स्पर्श, सब साथ साथ इस भूपर बहुत दिनों के बाद आज की कविता को आप पॉड्कास्ट के शो नोट्स में पढ़ सकते हैं आप जहां भी प्रती दिन एक कविता सुन रहे हैं, वहां अपने कॉमेंस शेर करना न भूले अगर आप चाहते हैं कि नई धारा रेडियो की ये प्रस्तती हर सुबह आपके वॉट्साप पर आ जाए तो हमें इस नंबर पर मेसेज भेजें कल एक और कविता के साथ फिर मिलेंगे